सभी पशुपालक साथियों ने, सभी किसान साथियों ने भाई मेरी ओर से राम राम। आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Gill Murrah farm पर। आप देख रहे हैं भाइयों, आज मैं गौशाला में हूँ। ये गौशाला जो है खेड़ी बत्तर, ये चरखी दादरी के नज़दीक गांव है। वहाँ की गौशाला की जो वीडियो हम आज शूट कर रहे हैं। आप देखकर हैरान रह जाओगे, गौओं की इतनी सेवा मैंने भाई किसी गौशाला में नहीं देखी। बहुत ही कमाल की जो है गौशाला है। और ये देख सकते हैं आप गायें हैं जो, कोई भी गाय आपको ऐसी नहीं भाई कोई शरीर से कमज़ोर हो या किसी गाय को कोई शारीरिक परेशानी हो या कुछ बीमारी हो। देखिए सारी गायें जो बिल्कुल हेल्दी हैं, बिल्कुल हट्टी कट्टी हैं। ये बछड़े हैं भाई छोटे छोटे। देखिए कच्चे की कितनी बढ़िया व्यवस्था है। गाय को नीचे बिल्कुल रेत है, कोई मैट की या गद्दे की कोई ज़रूरत ही नहीं है। देखिए कितनी आराम से जो है गाय खड़ी हैं। बहुत ही भाई सराहनीय जो ये काम है आज जो समाज में चल रहा है। लोग गाय का दूध पी के उसको सड़कों पर मरने के लिए छोड़ देते हैं। और ये जो गौशाला है, जो बाबा जी हैं, ये देखिए, ये बहुत ही तारीफ़ के काबिल जो ये काम है जो बाबा जी ने किया है, बहुत ही सराहनीय ये काम है। आप लोग देख सकते हैं बहुत ही कमाल की जो है प्रबंध गौ माता के लिए गौशाला में किया गया है। ये नंदी महाराज हैं। ये तो अगर नंदी महाराज को कहीं किसी मेले में ले जाया जाए तो ये वहाँ से चैंपियन बनकर आए। देखिए कितने अच्छे से जो है नंदी महाराज को तैयार किया गया है। ये भाई साइड जो लगा हुआ है गौशाला में। बाकी और भी बहुत सारे गौए हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। गायों के लिए जो है सूखा भूसा जो बिल्कुल स्टोर कर करके गौशाला में रख रखा है। बहुत ही बढ़िया जो है भाई गौशाला का प्रबंध जो है वो है। और ये गोधन जो है बिल्कुल खुले में बिल्कुल मौज मस्ती जो है कर रहे हैं। देखिए दर्शक साथियों, आज जो टाइम है, एक गाय हम घर पर रख कर नहीं पाल सकते। और ये जो बाबा जी हैं, जो ये गौशाला है, ये देखिए कितना जो गोधन है उसको बिल्कुल अच्छे से जो है गुजर बसर इनका करवा रहे हैं। और बाबा जी बता रहे हैं जैसे कि कोई भी ज़्यादा सहयोग नहीं है किसी का भी, पशुधन कहीं बाहर ना जाए उसके लिए बिल्कुल देखिए ये फेंसिंग जो है की हुई है, तार ये जाली जो है वो लगाई हुई है। बिल्कुल बहुत बढ़िया काम जो है बाबा जी ने और गौशाला की जो कमेटी है उसने किया हुआ भाई। देखिए बिल्कुल पेड़ पौधे लगे हुए हैं, गोदन बिल्कुल आराम से यहाँ घूमता रहता है इधर से उधर। जब इनका खाने का टाइम होता है, जब इनको हरा चारा देना होता है, फीड देना होता है, तो इनके अंदर जो खुरली होती है, खुरली पर ले जा करके छोड़ दिया जाता है। वहाँ से फिर ये हरा चारा खा करके वापस पानी पी करके यहीं पर आ जाते हैं इस ग्राउंड में। तो यहाँ सारा दिन कहीं बैठें कहीं उठें, कोई बिल्कुल कोई परेशानी ही नहीं है, बिल्कुल ये स्ट्रेस फ्री है जो बिल्कुल सारा गोधन है। बिल्कुल बहुत बढ़िया जो है इंतज़ाम भाई बाबा जी ने किया हुआ है। और ये गौधन है जो भी है भाई, जितना भी गोधन है बाबा जी अपने घर से लेकर के नहीं आए हैं। ये इस समाज ने ही इन गायों को जो है सड़कों पर छोड़ा है, या फिर कोई आसपास गौशाला के छोड़ जाता है तो जो है बाबा जी जो है इनको गौशाला के अंदर ले लेते हैं और इनकी जो है सेवा करते हैं। बाबा जी भाई कौन से गायों को घर से लेकर गए हैं भाई, बाबा जी की घर की गाय हैं। ये अपना समाज जो है आज एक गाय को नहीं पाल सकता, पाल क्या सकता है, एक गाय का दूध पी करके जब तक वो काम की है तब तक उसको घर पर रखते हैं। जब वो काम की नहीं रहती, दूध देना वो बंद कर देती है, तो उसको सड़क पर मरने के लिए छोड़ देते हैं। अभी भाई से बात करते हैं। भाई राम राम।
राम राम।
भाई क्या नाम है?
मिट्ठू नाम।
मिट्ठू भाई। कितनी गाय है भाई अपना लो है?
300 350 का।
300 350 गाय है। इसमें तो दूध वाली कितनी गाय है भाई?
दूध वाली हमारी 20-25 से।
20-25 गाय है।
हाँ,
दूध कितना कितना दे रहे हैं भाई गाय?
दूध निकलना कौन ही फिर बाछड़ी है पीवे।
अच्छा निकालना को नहीं? अच्छा मतलब जो बच्चे हैं गाय के वही पीते हैं, गौशाला वाले कोई भी किसी भी गाय का थोड़ा सा भी दूध नहीं निकालते।
हाँ वही है कौन निकाला।
देखिए किसान साथियों कितनी बड़ी ये बात है। ये होती है असली गौ सेवा, जिसको लोग कहते हैं गौ सेवा। जो भी गाय दूध देती है उसका थोड़ा सा भी दूध वो गौशाला के लिए नहीं निकाला जाता। कोई ऐसा नहीं है भाई एक कप चाय बनाने के लिए भी दूध निकाल लिया हो। जो भी गाय है जितना भी दूध देती है वो सब बछड़े या बछड़ी को पिला दिया जाता है। ये होती है असली गौ सेवा। और मित्तू भाई ये अभी गाय बाहर से आई है,
हाँ पूरे चरकी आई है।
अच्छा चर के आई है, मतलब बाड़े में घूम के आई है।
घूम के आई।
अभी ये हरा चारा खा रही है, फिर पानी के लिए इनके लिए
पानी का ये भरा ही है पाउंड।
अच्छा ओदी बना रखी है पानी खातर।
और हाँ
और फिर भाई रात ने आजा, <clears throat> रात ने कड़ा बंद हो, मैं इंदी गाय ना खुली रखो बंद कर रखो?
ये खुली रहे हैं।
खुली रहो है,
ये जो हैं ये मैन मैन दूध वाली हैं, ये उड़े रहे हैं।
ठीक है। दूध वाली उस वाले बाड़े में रहती हैं, और जो ये गाय हैं बगैर दूध वाली या फिर जो बछड़े हैं या छोटे बछड़े हैं,
हाँ बछड़ा को भाई ना बना रखो
यहाँ जो है गाय है रात को जो है खुले में जो है आराम करती हैं। पंखे देखिए किसान साथियों, इतना जो बढ़िया प्रबंध है गौशाला का, बिल्कुल कमाल कर रखा है।
इनने कूलर ला रखे हैं।
आप सोच भी नहीं सकते हैं, गौशाला में कूलर लगे हुए हैं।
देखिए देखिए दर्शक साथियों, कूलर, इंसानों को भी कूलर कई बार नहीं मिलते हैं, लेकिन यहाँ गौशाला में कूलर लगे हुए हैं, बिल्कुल बिना किसी के सहयोग के। कोई किसी का सहयोग नहीं है, कोई भाई कोई डोनेशन कर दे या कुछ कर दे, बाबा जी बिल्कुल अपने प्लेटफॉर्म पे अपने ही स्तर पे जो है गऊओं की इतनी सेवा करते हैं। देखिए बिल्कुल पंखे हैं जो बिल्कुल सारी साइड में लगे हुए हैं। बहुत ही कमाल की जो है गौशाला बनाई हुई है बाबा जी ने। ये गांव है खेड़ी बत्तर, जिला चरखी दादरी। और चरखी दादरी के कितना दूर है मिट्ठू भाई? चरखी दादरी से 10 किलोमीटर दूर है।
10 किलोमीटर। हाँ।
चरखी दादरी से गांव जो है खेड़ी बत्तर 10 किलोमीटर दूर है। ये जो साइड है ये बिल्कुल जो छोटे बछड़े बछड़ी हैं उन खातर जो है वो बनाया गया है। ये देखिए अभी ये जो है चारा जो है खा रहे हैं। ये बिल्कुल अलग अलग सब कुछ है। जो बड़ी गाय है दूध वाली उनका साइड जो है वो अलग है, उनका जो बरामदा है वो अलग है, और जो खाली गाय हैं जो ड्राई गाय हैं वो अलग हैं, अलग साइड में हैं। ये देखिए कितनी बिल्कुल शांत स्वभाव की ये जो है छोटे छोटे बछड़े हैं। बहुत ही सराहनीय है बाबा जी, सत सत नमन है इनको, सल्यूट है जो गोधन की जो इतनी सेवा जो है कर रहे हैं। बहुत ही कमाल का जो प्रबंध गौशाला किया गया है। हम कहते हैं इसे गौ माता। गौ माता शब्द से आज के दिन आज के टाइम हमारा कोई दूर दूर तक कोई रिश्ता या कोई नाता ही नहीं है, क्योंकि हम जब तक हमें ज़रूरत है दूध की तब तक हम गौ माता को अपने घर पर रखते हैं, उसके बाद सड़कों पर मरने के लिए छोड़ देते हैं। अभी ये जो वीडियो बनाने का पर्पज था ताकि ये जो आज समाज है हमारा, इस समाज में कोई संदेश जा सके। सभी दर्शक साथियों से अनुरोध है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि समाज में कोई संदेश जा सके। सभी किसान साथियों को, सभी पशुपालक साथियों को राम राम, धन्यवाद।